कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC pathshala क्लासेस को और करें अपने CGPSC एंड व्यापम का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC pathshala में। CGPSC pathshala में आज का टॉपिक है छत्तीसगढ़ करंट अफेयर, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं एक से लेकर के इकतीस जुलाई तक के छत्तीसगढ़ के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स पर। देखिए, ये हमारा छत्तीसगढ़ करंट अफेयर 2022 का मैगजीन है, हाफ ईयरली करंट अफेयर है, जो कि आपको इन शहरों के बुक डिपो में मिल जाएगा। यहाँ पे कुछ बुक डिपो के नाम, शहरों के नाम और उनके कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं। इन बुक डिपो में जा करके आप इस बुक को ले सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे CGPSC e pathshala के Mobile_App में भी जा करके इस बुक को ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। ये बुक आपको कुरियर के माध्यम से होम डिलीवर कराया जाएगा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं, ध्यान समझते हुए चलिएगा। जुलाई 2022 का करंट अफेयर। सबसे बड़े नंबर पर है गोमूत्र खरीदी। हमारे प्रदेश सरकार के द्वारा गोबर के पश्चात अब गोमूत्र की भी खरीदी प्रारंभ की गई है। देखिए, 28 जुलाई 2022, 28 जुलाई 2022 इस दिन था आपका हरेली पर्व। हरेली पर्व के अवसर पर हमारे प्रदेश में गोमूत्र की खरीदी प्रारंभ हुई और इस गोमूत्र की खरीदी के ही साथ हमारा छत्तीसगढ़ इस गोमूत्र की खरीदी करने वाला देश का पहला राज्य है। ठीक है, गोमूत्र की खरीदी करने वाला देश का पहला राज्य है। 28 जुलाई 2022 को दुर्ग जिले के पाटन ब्लॉक के करसा गौठान से, ठीक है, दुर्ग जिले का जो पाटन ब्लॉक है वहां पे एक करसा गांव है, वहां पर जो गौठान मौजूद है करसा गौठान, वहां से इस गोमूत्र की खरीदी प्रारंभ हुई। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा सर्वप्रथम आपका गोमूत्र बेचा गया। स्व सहायता समूह की महिलाओं को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा लगभग पांच लीटर के आसपास गोमूत्र बेच करके इसकी शुरुआत की गई। देखिए, ध्यान समझिएगा, आज से दो साल पहले यानी कि आपका 20 जुलाई, 20 जुलाई 2020 को ही हरेली पर्व के ही अवसर पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा गोधन न्याय योजना की शुरुआत हुई थी। गोधन न्याय योजना, गोधन न्याय योजना की शुरुआत हुई थी और हमारे प्रदेश में बहुत से गौठानों की स्थापना हुई और इन गौठानों से गोबर की खरीदी की जा रही है। दो रुपए प्रति किलो की दर से आपके गोबर की खरीदी की जा रही है और इस गोबर का उपयोग वर्मी कंपोस्ट बनाने के लिए किया जाता है। तो अब शुरुआत हुई है आपकी गोमूत्र खरीदी की। इस गोमूत्र की जो खरीदी है वो भी इस गोधन न्याय योजना के अंतर्गत ही किया जा रहा है। और इस गो, इस ये जो आपका गोमूत्र है, इस गोमूत्र की खरीदी चार रुपए प्रति लीटर की दर से की जा रही है। ये इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। चार रुपए प्रति लीटर की दर से हमारे प्रदेश में गोमूत्र की खरीदी की जाएगी। अभी तो इसकी शुरुआत आपके करसा गौठान से हुई है, आने वाले समय में प्रदेश के सभी गौठानों से गोमूत्र की खरीदी की जाएगी। अब इस गोमूत्र का उपयोग क्या करेगी प्रदेश सरकार, यह भी समझ लीजिए। इस गोमूत्र का उपयोग करेगी प्रदेश सरकार कीटनाशक बनाने में, कीटनाशक बनाने में, आपके उर्वरक या वृद्धिवर्धक, ठीक है, पौधों के जो आपके वृद्धिवर्धक है, वृद्धिवर्धक उर्वरक बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाएगा। साथ ही साथ प्रदेश सरकार जो है ये छना हुआ, छना हुआ गोमूत्र भी बेचेगी, अभी अनुमान लगाया जा रहा है कि जो कीटनाशक है ये प्रदेश सरकार पचास रुपए की दर से, वृद्धिवर्धक को चालीस रुपए की दर से और छना हुआ गोमूत्र को छह रुपए की दर से बेचने की योजना है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। हमारे प्रदेश में गोमूत्र की खरीदी प्रारंभ हुई है आपके 28 जुलाई 2022 से। ठीक है, हरेली पर्व के अवसर पर यह भी इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट प्रश्न पूछा जाएगा कि प्रदेश में गोमूत्र की खरीदी कब से प्रारंभ हुई, यह प्रारंभ हुई है 28 जुलाई 2022 से। किस पर्व से प्रारंभ हुई, यह हुआ आपका हरेली पर्व से। हरेली पर्व हमारे प्रदेश का पहला प्रादेशिक पर्व माना जाता है इसे। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना है। कहां से शुरुआत हुआ, दुर्ग जिले के पाटन ब्लॉक के करसा गौठान से इसकी शुरुआत हुई और इसका उपयोग जो है कीटनाशक बनाने में वृद्धिवर्धक के रूप में और छना हुआ गोमूत्र बेचेगी प्रदेश सरकार। चार रुपए प्रति लीटर की दर से इस गोमूत्र की खरीदी की जा रही है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ यात्रा। अब ये क्या है, इसकी जो शुरुआत है ये भी हरेली पर्व के ही अवसर पर 28 जुलाई 2022 को छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग के द्वारा इसकी शुरुआत की गई। और इसकी भी शुरुआत जो है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने हरी झंडी दिखा करके इसकी शुरुआत करी। और इसकी शुरुआत जो है ये भी दुर्ग जिले से हुई, क्योंकि यहां बात हो रही है 28 जुलाई 2022 को। इस दिन जो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी है ये अपने दुर्ग प्रवास पर थे और दुर्ग जिले से इस मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ यात्रा की शुरुआत हुई। और ये जो है छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग की पहल से इसकी शुरुआत हुई है। ये क्या है इसे समझ लीजिए। महिलाओं को उनके संवैधानिक अधिकारों और कानूनी जानकारी के जा, जानकारी महिलाओं को प्रदान करना। इस रथ यात्रा के माध्यम से इस रथ में जो है एक एलईडी लगा रहेगा और इसके अंदर दो अधिवक्ता बैठे रहेंगे, यानी कि एडवोकेट वकील बैठे रहेंगे, जो कि जगह जगह जाकर के महिलाओं को जागरूक करेंगे उनके संवैधानिक अधिकारों के बारे में, उनके कानूनी अधिकारों के बारे में महिलाओं को अवेयर करेंगे, जागरूक करेंगे। अगर महिलाओं को किसी प्रकार की समस्या है तो वो इस रथ के पास आकर के इसके अंदर बैठे हुए दो अधिवक्ता, दो वकीलों को अपनी समस्या बता सकती है, जिसका त्वरित निराकरण किया जाएगा। अगर उनकी कोई समस्या, कोई बहुत बड़ी समस्या है तो उसके लिए वो आवेदन भी लगा सकती है। तो यह है आपका मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ यात्रा। ठीक, इसकी शुरुआत जो है आपका छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग की पहल से हुई है और ये डीएमएफ की राशि से हो रही है, यानी कि district mineral fund, district mineral fund, ठीक है, जो छत्तीसगढ़ जिला खनिज न्यास है उसी से इसकी शुरुआत हो रही है, उसकी राशि से इसकी शुरुआत हो रही है। ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। देखिए शुरुआत में जो है ये खनिज न्यास निधि प्राप्त करने वाले नौ जिले, यानी कि जैसे कि दुर्ग, रायपुर, राजनांदगांव, बलौदाबाजार, भाटापारा, महासमुंद, जांजगीर चांपा, गरियाबंद, धमतरी, कांकेर, इन शहरों पे सबसे पहले ये रथ घूमेगा। ठीक है, देखिए वैसे तो आपका इस डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड डीएमएफ के अंतर्गत पूरे प्रदेश के 28 जिले, अगर हम जो बाद में बने हुए जो पांच जिले हैं उनको छोड़ दें क्योंकि उनकी अधिसूचना भी आई नहीं है, प्रदेश के 28 जिलों में ये डीएमएफ लागू है, लेकिन इसकी जो फंड की जो राशि है ये केवल 9 जिले ही प्राप्त करते हैं आर्टिकल के हिसाब से। ठीक है, शुरुआत में जो है आपके खनिज न्यास निधि प्राप्त करने वाले 9 जिले दुर्ग, रायपुर, राजनांदगांव, बलौदाबाजार, भाटापारा, महासमुंद, जांजगीर चांपा, गरियाबंद, धमतरी और कांकेर, इन शहरों में ये घूमेगा ये रथ यात्रा, और महिलाओं के समस्याओं को सुन करके उसका त्वरित निराकरण करने का प्रयास किया जाएगा। ठीक, इंपॉर्टेंट है, यही प्रश्न पूछ सकता है कि मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ यात्रा की शुरुआत कब हुई? 28 जुलाई 2022 को हरेली पर्व के अवसर पर इसकी शुरुआत हुई। इसकी शुरुआत जो है छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग के पहल से हुआ। डीएमएफ की राशि से, यानी कि डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड की राशि से इस रथ यात्रा की शुरुआत हुई है। इसका जो मुख्य उद्देश्य है ये महिलाओं को उनके संवैधानिक अधिकारों और कानूनी आ, कानूनी जानकारी प्रदान करना, अपने अधिकारों के प्रति उनमें जो है जागरूकता पैदा करना। इसके अंतर्गत ये जो आपका रथ यात्रा निकल रहा है, महिलाओं के लिए जो न्याय रथ यात्रा निकल रहा है, इसमें दो एडवोकेट, दो वकील बैठे रहेंगे जो कि महिलाओं की समस्याओं को सुनकर के उसके उसका जो है त्वरित निराकरण करने का प्रयास करेंगे। ठीक, अभी वर्तमान में अगर पूछा जाए छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष कौन है, तो वह है डॉक्टर किरणमयी नायक। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसका एक वाक्य भी है, महिला मन ला मिले सम्मान इही मां है हमर शान। ये जो आपका रथ निकला है छत्तीसगढ़ राज्य महिला आयोग के द्वारा, महिला मन ला मिले सम्मान इही मां है हमें हमारे शान, क्या है, इही मां है हमर शान, ये इसका एक सूत्र वाक्य है। ठीक, इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। अब देखिए ये जो हरेली पर्व है ना, ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसे जो है हमारे प्रदेश का पहला प्रादेशिक पर्व माना जाता है। सावन अमावस्या के दिन मनाया जाता है आपका हरेली पर्व। सावन अमावस्या के दिन मनाया जाता है। इस दिन जो है लड़के, यानी कि लड़के पुरुष, इस दिन गेड़ी नृत्य करते हैं। बांस के ऊपर चढ़ के किया जाने वाला नृत्य है गेड़ी नृत्य। इस दिन गुरहा चिला, पारंपरिक व्यंजन गुरहा चिला बनाए जाने की परंपरा है। इस दिन ग्रामीण अंचलों में घरों के बाहर सौनाही चित्रकारी की जाती है, गोबर से चित्रकारी की जाती है। ऐसा माना जाता है कि ये जो आपका सावन अमावस्या है, अमावस्या का दिन, ये काली रात होती है। इस दिन बुरी शक्तियां काफी शक्तिशाली होती है, तो किसी प्रकार की बुरी शक्तियों का घर में प्रवेश ना हो, इसलिए इस हरेली पर्व के दिन मनाया जाता है आपका सवनाही चित्रकारी घरों के बाहर ग्रामीण अंचल में। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। हरेली पर्व के दिन किसान जो है अपने कृषि उपकरणों की भी पूजा करते हैं। तो ये सारे फैक्ट याद करते हुए चलिएगा। नेक्स्ट है आपका अनाज से एथेनॉल। अनाज से एथेनॉल ये बनाने की मंजूरी मिली है केंद्र सरकार के द्वारा। देखिए किस स्थान पर स्थापना की मंजूरी मिली है, एक है आपके बेमेतरा जिले के पथर्रा गांव में और दूसरा सरगुजा के लुंड्रा ब्लॉक के जमीरा गांव में। यहां पर जो है आपके धान और मक्के से एथेनॉल का निर्माण किया जाएगा, धान और मक्के से। ठीक है, अनाज, अनाज का मतलब धान और मक्के से यहां पर जो है आपके एथेनॉल का निर्माण किया जाएगा। देखिए इसमें जो आपका एथेनॉल का उत्पादन है ये 2.65 लाख लीटर प्रतिदिन, ठीक है, लगभग आपका दो लाख पैंसठ हजार लीटर प्रतिदिन। जो आपका बेमेतरा है यहां पे आपका पैंसठ हजार लीटर और आपके दो लाख के आसपास इस जमीरा गांव सरगुजा से एथेनॉल का निर्माण किया जाएगा, ऐसा अनुमान है। इसके साथ साथ इस एथेनॉल प्लांट से 8 मेगावाट बिजली का उत्पादन भी किया जाएगा। एथेनॉल का उत्पादन तो होगा ही, साथ ही साथ यहां से जो है आपके 8 मेगावाट विद्युत का भी उत्पादन होगा। देखिए इसमें जो है प्रदेश सरकार लगभग 273 करोड़ रुपए निवेश करेगी। हाल ही में चर्चा में क्यों रहा? क्योंकि जो आपके पर्यावरण विभाग के द्वारा इसके स्थापना के लिए मंजूरी मिल गई है, केंद्र सरकार ने प्रस्ताव आगे बढ़ाया है। ठीक है, संभावना है कि इसकी स्थापना आगामी कुछ महीनों में या कुछ साल में इसकी स्थापना हो जाए। इंपॉर्टेंट है, ये दो स्थानों के नाम याद रखिएगा। पहला तो आपका बेमेतरा, बेमेतरा का पथर्रा गांव और दूसरा लुंड्रा सरगुजा का जमीरा गांव। देखिए ये जो आपका लुंड्रा सरगुजा वाला है, यहां पर मेरे हिसाब से मक्का से एथेनॉल बनेगा और बेमेतरा वाले क्षेत्र में धान से एथेनॉल बनेगा। ठीक है, ऐसे तो आर्टिकल कोई भी न्यूज आर्टिकल में स्पेसिफाई नहीं किया है, लेकिन पैदावार के हिसाब से अगर देखा जाए तो बेमेतरा में जो है धान से एथेनॉल का निर्माण किया जाएगा और आपके लुंड्रा के जमीरा गांव में मक्का से एथेनॉल का निर्माण होगा। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, ऐतिहासिक पुरातात्विक स्मारकों का संरक्षण। हाल ही में हमारे प्रदेश के सांस्कृतिक एवं पुरातत्व विभाग के द्वारा कुछ कुछ स्थानों के संरक्षण करने का प्रस्ताव तैयार किया गया है। अब वो स्थान कौन कौन से है? एक है आपका मंदकू द्वीप जो कि मुंगेली में स्थित है, दूसरा है तर्री घाट दुर्ग, तीसरा है आपका महेशपुर सरगुजा और चौथा है डमरू बलौदा बाजार। देखिए ये चार स्थान है, जैसे कि आपका मंदकू द्वीप, मंदकू द्वीप मुंगेली में शिवनाथ नदी के तट पर स्थित है। जो मंदकू द्वीप है ये हमारे प्रदेश का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। इस मंदकू द्वीप जो कि सबसे पहले तो आपका मसीह मेले के लिए काफी प्रसिद्ध है और यहां पर लगभग तेरहवीं सदी के आसपास बहुत से प्राचीन शिव मंदिर भी मिले हैं। शिव मंदिर मिला है, उमा महेश्वर का मंदिर मिला है, साथ ही साथ गरुड़ारूढ़ यानी कि गरुड़ के ऊपर बैठे हुए गरुड़ारूढ़ लक्ष्मी नारायण की प्रतिमा मिली है। बहुत सारे पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं यहां से। ठीक है, तो एक हो गया आपका मंदकू द्वीप, दूसरा है आपका तर्री घाट। तर्री घाट जो है ये दुर्ग दुर्ग रायपुर की सीमा पर खारून नदी के तट पर स्थित है ये तर्री घाट। तर्री घाट में भी बहुत से आपके प्राचीन टीले और प्राचीन शहर के साक्ष्य मिले हैं। तीसरे नंबर पर है आपका महेशपुर जो कि सरगुजा में स्थित है। सरगुजा में स्थित महेशपुर जहां पर मौर्यकालीन बहुत से शिलालेख मिले हैं, मौर्यकालीन शिलालेख मिले हैं, मौर्यकालीन नाट्यशाला यहाँ पे मौजूद है। ठीक, और भी बहुत सारे जो है आपके मौर्यकालीन साक्ष्य मिले हैं इसी महेशपुर के इर्द गिर्द। चौथा है आपका डमरू, डमरू जो कि बलौदाबाजार में स्थित है। इस डमरू में गौतम बुद्ध के पद चिन्ह प्राप्त हुए हैं। तो ये हमारे प्रदेश के कुछ प्रसिद्ध आपके पुरातात्विक स्थल है। और प्रदेश सरकार का जो आपका ये सांस्कृतिक एवं पुरातत्व विभाग है ये इसके संरक्षण के लिए प्रस्ताव तैयार कर रहा है। देखिए हमारे प्रदेश में टोटल छत्तीसगढ़ सरकार के अंडर में, मैं केवल आपके स्टेट गवर्नमेंट की बात कर रहा हूं, छत्तीसगढ़ सरकार के अंतर्गत टोटल अंठावन स्थान जो है, ये अंठावन स्थान ये ऐतिहासिक पुरातात्विक संरक्षण के अंतर्गत आते हैं। और ये जो इनका जो संरक्षण है, ये जो सूची है, ये छत्तीसगढ़ राज्य बनने से पहले की है। छत्तीसगढ़ राज्य निर्माण के पश्चात यानी कि 1 नवंबर 2000 से लेकर के अभी 2022 तक की स्थिति में इस संस्कृति और पुरातत्व विभाग ने किसी भी नए स्थान के संरक्षण की कोई भी पहल नहीं की है।
जो जो आपका अंठावन स्थल जो कि राज्य सरकार के अंतर्गत संरक्षित है, ये विभाजन से पहले के है, छत्तीसगढ़ राज्य निर्माण से पहले के है। छत्तीसगढ़ राज्य निर्माण, छत्तीसगढ़ राज्य का निर्माण होने के पश्चात प्रदेश सरकार ने किसी भी नए स्थान का संरक्षण का कोई पहल किया ही नहीं है। अभी सरकार ने केवल प्रस्ताव बनाया है, इस विभाग ने केवल प्रस्ताव बनाया है, अभी मंजूरी मिलनी बाकी है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट याद रखिएगा कि संस्कृति एवं पुरातत्व विभाग के द्वारा प्रदेश के चार पुरातात्विक स्थलों का संरक्षण किए जाने की कवायदतें शुरू हुई है, यानी कि प्रस्ताव तैयार हुआ है, मंजूरी मिलना बाकी है। जैसे कि मदकूद्वीप मुंगेली जो कि शिवनाथ नदी के तट पर स्थित है, तर्री घाट दुर्ग जो कि खारून नदी के तट पर स्थित है, महेशपुर सरगुजा और एक है आपका डमरू बलौदा बाजार। और हमारे प्रदेश सरकार यानी कि राज्य सरकार के अंतर्गत टोटल अंठावन स्थान जो है ये संरक्षित है। ठीक है, ऐतिहासिक संरक्षित स्मारक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है खरीदी विपणन वर्ष 2022-23, खरीदी विपणन वर्ष 2022-23। देखिए धान की खरीदी और दूसरा है आपका दलहन की खरीदी। धान की खरीदी अगर हम बात करें केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस की, तो केंद्र सरकार के द्वारा आपके इस खरीफ विपणन वर्ष 2022-23 में सामान्य धान की खरीदी की जाएगी 2040 रुपए प्रति क्विंटल की दर से, ग्रेड ए धान की खरीदी की जाएगी 2060 रुपए प्रति क्विंटल की दर से, जबकि प्रदेश सरकार प्रदेश में छत्तीसगढ़ में धान खरीदी करेगी 2640 रुपए प्रति क्विंटल की दर से। पहले पच्चीस सौ रुपए, पच्चीस सौ रुपए प्रति क्विंटल की दर से हमारे प्रदेश में धान की खरीदी होती थी, लेकिन अब धान की खरीदी में जो है इजाफा हुआ है, उसके मूल्य में इजाफा हुआ है। प्रदेश सरकार के द्वारा घोषणा किया गया है कि इस खरीफ विपणन वर्ष से प्रदेश में धान की खरीदी 2640 रुपए प्रति क्विंटल की दर से होगी और इस साल धान खरीदी का लक्ष्य निर्धारित किया गया है 110 लाख मैट्रिक टन, 110 लाख मैट्रिक टन। पिछले आपके खरीफ विपणन वर्ष में धान की खरीदी हुई थी लगभग अंठानवे लाख मैट्रिक टन के आसपास, ठीक है, 97 पॉइंट समथिंग था, अप्रोक्स अंठानवे लाख मैट्रिक टन के आसपास हमारे प्रदेश में धान की खरीदी हुई थी, ठीक है। और इस साल प्रदेश सरकार ने लक्ष्य रखा है कि हम 2640 रुपए प्रति क्विंटल की दर से 110 लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी करेंगे। देखिए प्रदेश सरकार हर साल ज्यादा लक्ष्य रखती है, लेकिन उससे थोड़ा कम ही धान की खरीदी होता है। जैसे कि पिछले आपके विपणन वर्ष में प्रदेश सरकार ने 105 लाख मैट्रिक टन धान खरीदी का लक्ष्य रखा था, लेकिन हुआ कितना, अंठानवे का। इस साल प्रदेश सरकार ने 110 लाख मैट्रिक टन धान खरीदी का लक्ष्य रखा है और इसके लिए 5.5, ठीक है, इसके लिए जो है आपका 5.50 लाख बारदाने की आवश्यकता है। अब ये बारदाना क्या होता है, देखिए पिछले साल क्या हुआ, हमारे प्रदेश में बारदानों की कमी हो गई। बारदाना क्या होता है, जो धान को बेचने के लिए जो बड़े-बड़े जो बोरे होते हैं, जो बड़े-बड़े बैग होते हैं जिसमें धान को भरा जाता है, उसे कहा जाता है आपका बारदाना। बारदाना का एक स्टैंडर्ड साइज होता है, ठीक है, ऐसा नहीं कि किसी बोरी में डाल दिए और धान को बेचने के लिए निकाल दिए, उसका एक स्टैंडर्ड साइज होता है। पिछले साल आपका इस धान की खरीदी के समय बारदानों की कमी हो गई थी। इस साल प्रदेश सरकार ने पहले से योजना बनाई है कि लगभग अनुमान है कि अगर हम 110 लाख मैट्रिक टन धान की खरीदी करेंगे तो उसके लिए हमें 5.50 लाख बारदाने की आवश्यकता है, यानी कि बैग्स की आवश्यकता है। इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखना है, ठीक। अब देखिए प्रदेश सरकार जो है ये मुख्यतः हमारे प्रदेश में अगर आप अक्सर सुनेंगे, एक तो धान खरीदी पर और दूसरा मक्का खरीदी पर, इन दो की खरीदी पर ज्यादा फोकस होता है। इस साल प्रदेश सरकार दलहन की भी खरीदी करने जा रही है, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। प्रदेश सरकार जो है इस साल दलहन की भी खरीदी की शुरुआत कर रही है न्यूनतम समर्थन मूल्य पर। अगर हम बात करें केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम समर्थन मूल्य की, तो अरहर यानी कि जिसे आप राहड़ दाल के नाम से समझते हैं, और दूसरा है आपका उड़द, दोनों का जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है वो है छियासठ सौ रुपए प्रति क्विंटल, ठीक है। छह हजार छह सौ, छियासठ सौ रुपए प्रति क्विंटल आपका इस अरहर और उड़द की दाल का न्यूनतम समर्थन मूल्य है। जबकि मूंग की दाल का न्यूनतम समर्थन मूल्य है सतहत्तर पचपन, सतहत्तर पचपन रुपए प्रति क्विंटल, ठीक। इन तीन दलहन फसलों का पहला तो प्रश्न यही बनेगा कि प्रदेश सरकार खरीफ विपणन वर्ष 2022-23 में किन एक दलहन फसल की खरीदी समर्थन मूल्य पर नहीं करेगी। तीन ऑप्शन देगा, अरहर, उड़द, मूंग, और चौथा कोई एक आदि अन्य नाम दे देगा, ठीक है। तो ये तीन की खरीदी करने की योजना बनाई है प्रदेश सरकार ने इस विपणन वर्ष से। कौन कौन सा है? अरहर, उड़द और तीसरा है आपका मूंग, ठीक है। ये तीन की खरीदी याद करने में दिक्कत नहीं होगा। अरहर और आपका जो उड़द है ये छियासठ सौ रुपए, डबल सिक्स डबल जीरो, और आपका मूंग जो है ये डबल सेवन डबल फाइव, ये इनका न्यूनतम समर्थन मूल्य है प्रति क्विंटल में, ठीक। प्रदेश सरकार के द्वारा इन सभी आपके दलहन फसलों को मिला करके लगभग 50 लाख मैट्रिक टन खरीदी का, दलहन खरीदी का अनुमान है। एक लक्ष्य निर्धारित किया गया है प्रदेश सरकार के द्वारा, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट है आपका वन्य प्राणी कॉरिडोर। अब ये वन्य प्राणी कॉरिडोर है, देखिए ये है क्या, इसे समझिएगा। ये जो वन्य प्राणी कॉरिडोर है ये आपके अचानकमार टाइगर रिजर्व और कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, अचानकमार टाइगर रिजर्व जो कि हमारे छत्तीसगढ़ में स्थित है, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान जो कि एमपी में स्थित है, दोनों के मध्य एक वन्य प्राणी कॉरिडोर बनाया जा रहा है। देखिए ये वन्य प्राणी कॉरिडोर है, इसे टाइगर कॉरिडोर से रिलेट मत कीजिएगा। टाइगर कॉरिडोर जो कि केवल टाइगर के स्वतंत्र विचरण के लिए बनाया जाता है, यह है वन्य प्राणी कॉरिडोर जो कि सभी प्रकार के वन्य जीवों के विचरण के लिए बनाया जा रहा है, ठीक है। इसमें जो है हमारे प्रदेश का अचानकमार टाइगर रिजर्व और कान्हा राष्ट्रीय उद्यान दोनों को मिला करके इसे बनाया जा रहा है। अक्सर क्या होता है कि इस क्षेत्र में अक्सर जो भी आपके वन्य जीव है ये मानव बसाहटों में घुस जाते हैं और मानव वन्य जीव द्वंद्व होने की संभावना बढ़ जाती है। यानी कि या तो गांव के लोग, यानी कि मानव गांव के लोग उस वन्य जीव को मार डालेंगे, या तो वन्य जीव गांव के किसी व्यक्ति या उनके पालतू जानवरों को मार देगा। इस कारण से एक कॉरिडोर बनाया जा रहा है आपका वन्य प्राणी कॉरिडोर।
इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक। इसके अंतर्गत हमारे प्रदेश के दो वन मंडल, एक है आपका कवर्धा और दूसरा मुंगेली। कवर्धा और मुंगेली वन मंडल का चयन हुआ है, ठीक। इस आपके कवर्धा वन, वन मंडल के सात गलियारों का और आपके मुंगेली वन मंडल के पांच गलियारे इस वन्य प्राणी कॉरिडोर के अंतर्गत आएंगे, ठीक है। इस आपके वन्य प्राणी कॉरिडोर में वन्य जीवों को पीने के लिए पानी की व्यवस्था, जगह जगह पर जो है उनके इलाज की व्यवस्था, यानी कि वहां पे जो है आपके ट्री हाउस में कुछ मेडिकल कैंप टाइप के वहां पे रखे जाएंगे, उनके इलाज की व्यवस्था होगी, उनके पीने की व्यवस्था होगी, जो शाकाहारी जानवर है उनके खाने के लिए हरे वनस्पतियों की वहां पर जो है उपलब्धता होगी। तो इस प्रकार से विकसित किया जा रहा है आपका वन्य प्राणी कॉरिडोर। देखिए जैसे टाइगर कॉरिडोर जो कि टाइगर के स्वतंत्र विचरण के लिए है, वैसे वन्य प्राणी कॉरिडोर ये सभी जीव जंतुओं के विचरण के लिए है। ये जीव जंतु मानव बसाहटों में प्रवेश ना कर सके, ठीक। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, वन्य प्राणी कॉरिडोर जो कि अचानकमार टाइगर रिजर्व और कान्हा राष्ट्रीय उद्यान के मध्य विकसित किया जा रहा है। इसके अंतर्गत हमारे प्रदेश के दो वन मंडलों का चयन हुआ है, एक है कवर्धा और दूसरा है आपका मुंगेली। कवर्धा के सात गलियारे और मुंगेली के पांच गलियारे इसके अंतर्गत आएंगे। मानव वन्य प्राणी द्वंद्व कम हो सके इसके लिए कॉरिडोर विकसित किया जा रहा है। कैंपा योजना, कैंपा योजना पता है ना, जो वनों की सुधार के लिए, वनों की सुधार के लिए ये योजना लाया गया था, कैंपा योजना। कैंपा योजना से ये जो राशि है 20 करोड़ रुपए की राशि इस कॉरिडोर को विकसित करने के लिए लगाई जाएगी। इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद कर लीजिएगा कि हमारे प्रदेश में जो है आपके किन दो वन क्षेत्र के मध्य वन्य प्राणी कॉरिडोर स्थापित किया जा रहा है, तो छत्तीसगढ़ के अचानकमार टाइगर रिजर्व और एमपी के कान्हा राष्ट्रीय उद्यान के मध्य, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ पंचायत उपबंध अनुसूचित क्षेत्र विस्तार नियम उन्नीस सौ छियानवे। अब ये है क्या? ये है आपका पेसा, पेसा एक्ट 1996। देखिए इस पेसा का फुल फॉर्म क्या है? Panchayat extension to scheduled area act. देखिए हमारे प्रदेश में बहुत से आपके पंचायत जो है ये अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, अनुसूचित जिसपे डायरेक्ट राष्ट्रपति के प्रतिनिधि राज्यपाल का नियंत्रण होता है, और इन्हें बहुत से, इन्हें जो है पांचवी अनुसूची के अंतर्गत बहुत से अधिकार भी प्रदान किए जाते हैं। अखिल भारतीय स्तर पर उन्नीस सौ छियानवे को यह पेसा एक्ट, पेसा कानून लागू हो चुका है, लेकिन हमारे प्रदेश में बहुत से क्षेत्र अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आते जरूर है, लेकिन अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले गांवों को उतने अमाउंट में, यानी कि सफिशिएंट अमाउंट में उन्हें अधिकार नहीं दिया गया, उन्हें बहुत से अधिकारों से वंचित रखा गया है। तो अब प्रदेश सरकार जो है 2022 में छत्तीसगढ़ पंचायत उपबंध अनुसूचित क्षेत्र विस्तार नियम उन्नीस सौ छियानवे को मंजूरी प्रदान किया गया है, ठीक है। देखिए यह है क्या, इसे मंजूरी प्रदान किया गया है 9 जुलाई 2022 को। राज्य के पांचवें अनुसूची में आने वाले ग्राम सभाओं में इसका क्रियान्वयन किया जाएगा, जिसकी कार्यकारी एजेंसी होगी ग्राम पंचायत। और इसमें जो कोष होगा, इसमें जो ग्राम सभा यानी कि अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले ग्राम सभा का पृथक कोष होगा। अब ये है क्या, इसे समझ लीजिए। देखिए, गौण खनिज उत्खनन व खनन स्थल स्थल के संबंध में ग्राम सभाओं की अनुमति लेनी आवश्यक है। यानी ऐसा कोई भी क्षेत्र जहां पर खनिज का भंडारण तो है, लेकिन वो ऐसे क्षेत्र के अंतर्गत आ रहा है, ऐसी ग्राम सभा के अंतर्गत आ रहा है जो कि पांचवी अनुसूची के अंतर्गत अनुसूचित क्षेत्र है, तो उस जगह पर उत्खनन करने के लिए अनुमति लेनी आवश्यक है इन ग्राम सभाओं से। ठीक, दूसरा है, गौण खनिजों की लीज या पट्टे ग्राम सभा की अनुमति से ही ग्राम पंचायत द्वारा जारी किया जाएगा। यानी कि अगर ग्राम सभा अनुमति देती है खनन उत्खनन करने के लिए, तभी ग्राम सभा के मंजूरी से ही उस क्षेत्र में निर्धारित अवधि तक, पांच साल दस साल निर्धारित अवधि तक ये ये निर्णय लेगी ग्राम सभा कि कितने साल तक जो है जमीन पट्टे पे देना है, यानी किराए पे देना है। ठीक है, लीज या पट्टे ग्राम सभा की अनुमति से ही ग्राम पंचायत के द्वारा, बहुत से आपके ग्राम सभा एक ग्राम पंचायत के अंतर्गत आते हैं, ग्राम सभा के द्वारा यह जारी किया जाएगा। ठीक, तीसरा, मुख्य खनिज के उत्खनन व उपयोग की योजना एवं प्रबंधन के लिए भी ग्राम सभा की सहमति एवं परामर्श आवश्यक है। देखिए, मुख्य खनिज जो कि डायरेक्ट स्टेट गवर्नमेंट के कंट्रोल में रहता है, स्टेट गवर्नमेंट के कंट्रोल में रहने के बावजूद भी अगर किसी क्षेत्र में मुख्य खनिज है, गौण खनिज से सरकार को ज्यादा इनकम नहीं होता, लगभग आपका चार या पांच परसेंट के आसपास गौण खनिज से इनकम होता है, लेकिन मुख्य खनिज से गवर्नमेंट को लगभग पंचानवे से छियानवे परसेंट के आसपास रेवेन्यू जनरेट होता है। लेकिन मुख्य खनिज मुख्य खनिज के भी उत्खनन एवं उपयोग की योजना एवं प्रबंधन से पहले ही ग्राम सभा की सहमति एवं परामर्श लेना अनिवार्य है। यह पेसा एक्ट के तहत हमारे प्रदेश के अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले ग्राम सभाओं को अधिकार दिया जा रहा है। ठीक है, इसे मंजूरी मिली है 9 जुलाई 2022 को, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। अब देखिए, ये इतना, ये जो पेसा एक्ट है ये इतना हाईलाइट क्यों हो रहा है, आप सभी को मालूम होगा हसदेव अरण्य क्षेत्र, ठीक है, हसदेव अरण्य क्षेत्र काफी चर्चा में रहा। ये जो हसदेव अरण्य क्षेत्र है, यहां पर एक कोल ब्लॉक था, परसा कोल ब्लॉक, ठीक है, परसा कोल ब्लॉक, जिसका उत्खनन किसे दिया गया, राजस्थान गवर्नमेंट को। और इसका विरोध कौन कर रहा है, यहां के स्थानीय आदिवासी। क्योंकि जो आपका हसदेव अरण्य क्षेत्र है इसे छत्तीसगढ़ का फेफड़ा कहा जाता है, बहुत बड़ा जंगल क्षेत्र है ये। और इस क्षेत्र में अगर कोयले का उत्खनन करना है तो उसके लिए हसदेव अरण्य क्षेत्र के बहुत से जंगलों को काटना होगा, और यह नामंजूर है यहां के स्थानीय आदिवासियों को। इसके बाद ही सरकार ने जो है इस पेसा एक्ट के ऊपर विचार किया है।
ठीक है, देखिए इस पेसा कानून 1996 को लागू करने वाला हमारा छत्तीसगढ़ देश का सातवां राज्य है। हमारे छत्तीसगढ़ से पहले अन्य जो छह राज्य है उनमें ये पेसा एक्ट लागू हो चुका है ऑलरेडी। ठीक है, हमारा छत्तीसगढ़ जो है ये देश का सातवां राज्य है जहां पर यह पेसा एक्ट लागू हो रहा है, जहां पे ग्राम सभाओं को कुछ अधिकार दिए जा रहे हैं, अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले ग्राम सभाओं को अधिकार दिए जा रहे हैं। जैसे कि गौण खनिजों के उत्खनन और खनन स्थल के संबंध में ग्राम सभाओं से अनुमति लेनी होगी, और अगर अनुमति ले भी रहे हैं तो ग्राम पंचायत इन्हीं के परामर्श पर लीज या पट्टे की अवधि निर्धारित करेगा, यानी कि कितने अवधि तक जो आपका इस जमीन को उत्खनन के लिए लीज पर दिया जाए। और मुख्य खनिजों के उत्खनन एवं उपयोग की योजना एवं प्रबंधन के लिए भी ग्राम सभाओं की सहमति एवं परामर्श लेना आवश्यक है। और इस पेसा एक्ट को लागू करने वाला हमारा छत्तीसगढ़ देश का सातवां राज्य है। इंपॉर्टेंट है, ये सारे फैक्ट को याद रखिएगा। इसमें देखिए, इससे जो है अगर लीज पे दे रहे हैं गौण खनिज वाली भूमि को, तो इससे कुछ इनकम भी जनरेट होगा जो कि ग्राम सभा के पृथक राजकोष में, पृथक कोष में जमा होगा। इसकी कार्यकारी एजेंसी आपकी ग्राम पंचायत है, यानी कि बहुत से ग्राम सभाएं जो है ये ग्राम पंचायत के अंतर्गत आती है और ग्राम पंचायत के द्वारा ही आपके जारी किए जाएंगे पट्टे और लीज। ठीक, पांचवी अनुसूची के अंतर्गत आने वाले ग्राम सभाओं में यह पेसा एक्ट लागू होगा। इसका नाम ही है देखिए panchayat extension to scheduled area, यानी कि अनुसूचित क्षेत्र। दो उन्नीस सौ छियानवे से ये पूरे देश में, देश के बहुत से राज्यों में लागू है। हमारे प्रदेश में अभी लागू हो रहा है, मंजूरी मिला है, अभी राजपत्र में भी इसकी अधिसूचना जारी नहीं हुआ है, इसकी अलग से एक अधिसूचना जारी होगी, लेकिन ये ये अधिकार दिए जाएंगे। इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना है। ठीक है, अभी अधिसूचना जारी होना बाकी है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है नई मछली पालन नीति। हमारे प्रदेश सरकार ने जो है नई मछली पालन को, नई मछली पालन नीति को मंजूरी दी है। इसे मंजूरी प्रदान किया गया है 14 जुलाई 2022 को। अभी केवल मंजूरी प्रदान किया गया है कैबिनेट के द्वारा, लेकिन इसका भी अलग से राजपत्र में प्रकाशन किया जाएगा। देखिए, हमारे प्रदेश में जो है मत्स्य पालन को यानी कि मछली पालन को काफी पहले ही आपका कृषि का दर्जा दे दिया गया है। देखिए, मछली पालन को कृषि का दर्जा दिया गया। हमारे प्रदेश में लाख की खेती और मछली पालन दो को जो है कृषि का दर्जा मिला है। कृषि का दर्जा मिलने से फायदा क्या होता है कि हमारे प्रदेश में कृषकों को शून्य प्रतिशत ब्याज दर पर यानी कि जीरो परसेंटेज पर अल्पकालीन ऋण मिलता है। तो मत्स्य पालन और लाख की खेती दोनों अगर कृषि के अंतर्गत आते हैं तो इस मछली पालन करने वाले मछुआरों को भी शून्य प्रतिशत ब्याज दर पर अल्पकालीन ऋण मुहैया होगा। ठीक है, यानी कि अल्पकालीन ऋण उन्हें भी प्रदान होगा। देखिए, इसमें जो है उत्पादकता बोनस जलाशयों एवं बैराज की नीलामी पर 25%। अब यह है कैसे समझ लीजिए। देखिए, इस नई मछली पालन नीति 2022 के तहत तालाबों और जलाशयों का पट्टा दिया जाएगा। ठीक है, तालाब और जलाशयों का पट्टा। ये जो आपका नई मछली नीति है, इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य यही है कि प्रदेश के सभी सभी जल क्षेत्रों का, जल क्षेत्रों का मछली पालन के रूप में, मछली पालन के लिए इसका उपयोग हो सके। अब सभी जल क्षेत्रों का, ऐसा तो नहीं है कि हमारे प्रदेश में जल क्षेत्र मौजूद है और उसका उपयोग नहीं हो रहा। देखिए, इसको लाने का मुख्य उद्देश्य क्या है, हमारे प्रदेश में बहुत से आपके खदानें ऐसे हैं जो खाली पड़े हुए हैं, वर्षा ऋतु में यहां पर पानी भर जाता है और वो एक जलाशय बन जाते हैं। अब इन जलाशयों में भी प्रदेश सरकार जो है आपके मछली पालन मछली पालन यहां पर भी करने की योजना बना रही है। खाली पड़े हुए खदान जो कि काफी गहरे गहरे खदान है जहां पर पानी भर जाता है, और उस जल क्षेत्र में भी प्रदेश सरकार जो है ये मछली पालन करने की योजना बना रही है। अब ये खदान जो है, ये खदान आपके किसी न किसी पंचायत के अंतर्गत आएगा। तो ध्यान समझिएगा, तालाब और जलाशयों का पट्टा जो कि 10 वर्षीय पट्टा होगा, ये जो पट्टा जो है ये अगर 10 हेक्टेयर तक का अगर कोई जलाशय है, ठीक है, या कोई जल क्षेत्र है, तो उसका 10 वर्षीय पट्टा जारी करने का अधिकार ग्राम पंचायत के पास होगा। अगर किसी क्षेत्र में 10 से अधिक और 100 हेक्टेयर तक की जल क्षेत्र है तो उसका पट्टा जारी करने का अधिकार, 10 वर्षीय पट्टा जारी करने का अधिकार जनपद पंचायत के पास होगा। अगर किसी क्षेत्र में आपके 100 हेक्टेयर से अधिक 200 हेक्टेयर तक जल क्षेत्र है तो उसके मछली पालन के लिए पट्टा जारी करने का अधिकार, 10 वर्षीय पट्टा जारी करने का अधिकार जिला पंचायत के पास होगा। अगर किसी आपके क्षेत्र में 20 से सॉरी 200 से 1000 हेक्टेयर तक अगर जल क्षेत्र है तो उस जल क्षेत्र में मछली पालन के लिए 10 वर्षीय पट्टा जारी करने का अधिकार प्रदेश के मछली पालन विभाग को होगा। ठीक है, तो ये कुछ आपके नई मछली नीति के अंतर्गत ये मुख्यतः इस पट्टा पे जोर दिया जा रहा है। और ये पट्टा क्या है? ये पट्टा है आपका नीलामी 10 वर्ष के लिए। इसमें जो है ठेकेदार आएंगे, ठेकेदार जो कि जलाशयों में मछली के बीज छोड़ेंगे और उससे मछली बनेंगे, और मछुआरे जो है उस मछली का, यानी कि उसे मछली को निकाल करके उसे बेचेंगे, उसका उत्पादकता करेंगे। तो इसमें देखिए, इसमें जो पट्टा जारी हो रहा है, ये पट्टा किसी ना किसी एक निर्धारित राशि पर, निर्धारित राशि पर ही जारी होगा, यानी कि इसके लिए जो है आपकी नीलामी होगी, इसके लिए बोली लगाई जाएगी ठेकेदारों के द्वारा। ठीक है, और जो भी बोली में जो भी राशि आएगा उस राशि का 25% मछुआरों को उत्पादकता बोनस के रूप में प्रदान किया जाएगा। यह है आपकी नई मछली नीति, यानी कि मछली पालन नीति। ठीक, देखिए विशेष क्या है इसमें, अनुपयोगी पड़ी खदानों में मछली पालन की अनुमति देने का प्रस्ताव शामिल किया गया है। यानी कि जैसे कि मैंने आपको बताया, बहुत से खदान जहां पे उत्खनन बंद हो चुका है, बहुत गहरे गहरे खदान मौजूद है, वहां पर पानी भर चुका है, अब उसका उपयोग जो है मछली पालन के लिए किया जाएगा। साथ ही साथ गैर आदिवासी सदस्यों का 33% से घटा करके 30% करने का प्रावधान है। यानी कि जो आपका जो मछली पालन करने के लिए जो मछुआरे हैं वो भी आपके कैटेगरी वाइज उन्हें आरक्षण दिया जाता है, ST, SC, OBC, general category. तो यहां बात हो रही है आपकी गैर आदिवासी सदस्यों की, ठीक, शेड्यूल्ड ट्राइब को छोड़ करके जो गैर आदिवासी सदस्य है का प्रतिशत 33 से घटा करके 30% किए जाने का प्रावधान भी किया गया, यानी कि इनका परसेंटेज डाउन किया गया है। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि नई मछली पालन नीति 2022 ये 14 जुलाई 2022 को कैबिनेट के द्वारा इसे मंजूरी प्रदान कर दी गई है। राजपत्र में प्रकाशन अभी बाकी है, जल्द ही इसका राजपत्र में प्रकाशन होगा। हमारे प्रदेश में मछली पालन को कृषि का दर्जा ऑलरेडी दे दिया गया है। कृषि का दर्जा मिलने से अब मछली पालन करने वाले मछुआरों को 0% ब्याज दर पर भी आपका अल्पकालीन ऋण इन्हें प्रदान किया जाएगा। उत्पादकता बोनस, जो हमारे प्रदेश में जो तालाब और जलाशय है जिनका 10 वर्षीय पट्टा निर्धारित किया गया है, अगर 10 हेक्टेयर तक की जल क्षेत्र है तो उसका पट्टा ग्राम पंचायत देगा, 10 से अगर 100 हेक्टेयर तक का क्षेत्र है तो उसका पट्टा जनपद पंचायत देगा, 100 से 200 हेक्टेयर तक का जल क्षेत्र है तो उसका पट्टा जिला पंचायत देगा मछली पालन के लिए, और 200 से 1000 तक हेक्टेयर तक का आपका जल क्षेत्र है तो उसका पट्टा देगा मछली पालन विभाग, आपका 10 वर्षीय पट्टा देगा। और इससे पट्टा, पट्टा का मतलब इसकी नीलामी लगेगी, इसकी बोली लगेगी, और जो राशि आएगी उसे मछुआरों को, उस क्षेत्र के मछुआरों को उत्पादकता बोनस के तौर पर 25% राशि प्रदान की जाएगी। ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका फूड सिक्योरिटी रैंकिंग। अब ये फूड सिक्योरिटी रैंकिंग क्या है, ध्यान समझिएगा। हाल ही में जो है आपका खाद्य सुरक्षा, खाद्य सुरक्षा सूचकांक जारी किया गया है, सूचकांक 2022 जारी किया गया है, इंपॉर्टेंट है। National food security act, food security ranking जारी किया गया है। अब ये फूड सिक्योरिटी रैंकिंग क्या है, ध्यान समझिएगा। किसी एक व्यक्ति के लिए गरिमापूर्ण जीवन जीने के लिए उसे खाद्य की आवश्यकता है, यानी कि अनाज खाने की आवश्यकता है, तो वो उस खाद्य खाद्य की चीजों को, अपने खाद्यान्न चीजों को वो कितनी सुगमता से उसे ले सकता है, और वो खाद्यान्न में कितने पोषक तत्व है और कितनी कम कीमतों पर उसे वह खाद्य पदार्थ मिल रहे हैं, उसके आधार पर यह रैंकिंग तैयार की गई है। आप सभी को लगता है कि हमारे प्रदेश में आपका पीडीएस प्रणाली यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम 2012 से लागू है। वैसे तो देश में कब से लागू हुआ था? देश में लागू हुआ था 2013 से, हमारा छत्तीसगढ़ में लागू हुआ था 2012 से, सबसे पहले हमारे छत्तीसगढ़ में लागू हुआ था। और आपको लगता होगा कि आज के डेट में हमारे प्रदेश में एक रुपए प्रति किलो की दर से चावल मिल जाता है, नमक मुफ्त मिलता है, तो हमारा प्रदेश टॉप में होगा। जी नहीं, ध्यान से देखिएगा, बड़े राज्यों में हमारा छत्तीसगढ़ 19वें स्थान पर है। ठीक है, बड़े राज्यों में जो हमारा छत्तीसगढ़ है ये कौन से स्थान पर है? हमारा छत्तीसगढ़ जो है ये 19वें स्थान पर है, नाइनटीन्थ पोजीशन पर है, यानी कि सबसे लास्ट पे है। और सबसे पहले नंबर पर कौन है? पहले नंबर पर है ओडिशा, पहले नंबर पर मौजूद है उड़ीसा, सेकंड नंबर पर है आपका यूपी, थर्ड नंबर पर है आपका आ, आ, आपका आंध्र प्रदेश।
हमको लगता जरूर है कि हम यहां पर छत्तीसगढ़ में बैठ के हमें लगता है कि हमारे प्रदेश में एक रुपए किलो की दर से जो है आपका चावल मिल रहा है, ठीक, और यहां पर जो है सभी का राशन कार्ड बना हुआ है, सामान्य परिवारों का भी राशन कार्ड बन रहा है। लेकिन इसमें ना और भी फैक्टर डिपेंड करते हैं। ऐसा नहीं कि अगर किसी आपके उचित मूल्य की दुकान पे राशन पहुंच गया तो क्या राशन सभी को मिल पा रहा है कि नहीं, और अगर कोई खाद्यान्न पदार्थ मिल भी रहा है तो वो कितना पौष्टिक है सामने वाले व्यक्ति के लिए, वो भी निर्धारित करना होता है। हमारे तो देखिए कैसे मोटा चावल मिलता है, तो वो जो चावल, जो खाद्य पदार्थ मिल रहा है उसमें पोषक पदार्थ कितना है, ठीक है, कितनी आसानी से वह व्यक्ति को मिल रहा है, और और प्रदेश के कितने आपके राशन कार्ड जो है ये डिजिटलाइज्ड है, यानी कि ऑनलाइन चढ़े हुए हैं। ये सारे फैक्ट के आधार पर रैंकिंग तैयार किया गया और इस रैंकिंग के आधार पर बड़े राज्यों में हमारा छत्तीसगढ़ सबसे लास्ट खड़ा है, 19वें स्थान पर है, ठीक है। तो ये क्या है? फूड सिक्योरिटी रैंकिंग। इस फूड सिक्योरिटी रैंकिंग में हमारा छत्तीसगढ़ सबसे लास्ट नाइनटीन्थ पोजीशन पर है। पहले नंबर पर है उड़ीसा, दूसरे नंबर पर है उत्तर प्रदेश और तीसरे नंबर पर कौन है? तीसरे नंबर पर है आपका आंध्र प्रदेश, ठीक है। अगर हम आपके इस पूर्वोत्तर राज्य यानी कि पर्वतीय क्षेत्र की बात करें तो छोटे राज्यों में और पर्वतीय क्षेत्रों में पहले नंबर पर देखिए यहां पर है आपका पहला, पहले नंबर पर है आपका त्रिपुरा, ठीक। ये तो हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मेन इंपॉर्टेंट रैंकिंग यही है। देखिए इस रैंकिंग से ना आपसे प्री और व्यापम में क्वेश्चन नहीं पूछेगा, लेकिन हाँ मेंस आंसर राइटिंग लिखेंगे ना तो वहां अलग से आप हाईलाइट करके बता सकते हैं कि हमारे छत्तीसगढ़ में खाद्यान्न सुरक्षा की स्थिति क्या है। भले हमारा देश खाद्यान्न सुरक्षा कानून लागू करने वाला देश का पहला राज्य है, लेकिन आज के डेट में इसकी स्थिति क्या है, ये सबसे लास्ट स्टैंड कर रहा है आपके इसमें, ठीक है, इस रैंकिंग में। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है भारत नवाचार सूचकांक 2021। हाल ही में भारत नवाचार यानी कि इंडियन इनोवेशन इंडेक्स 2021 जारी किया गया। अब ये क्या है इसे समझिएगा, ये जो है आपके ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स पर ही आधारित है। इसमें भारतीय राज्यों में नवाचार की स्थिति को दर्शाया जाता है। ये जो आपका सूचकांक है जो हर साल आपका ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जारी होता है आपके विश्व के विभिन्न देशों का, वैसे ही भारत के राज्यों का जारी होता है भारत नवाचार सूचकांक। इसे नीति आयोग जारी करता है। यह इस साल जो है इसका तीसरा संस्करण है। इसके टोटल आपके 66 संकेतक यानी कि 66 इंडेक्स के आधार पर यह नवाचार सूचकांक जारी होता है। अब देखिए ये है क्या, ये राज्य स्तर पर नवाचार क्षमताओं और पारिस्थितिक तंत्र की पड़ताल की जाती है। यानी कि कोई कोई आपका राज्य जो है ये अलग-अलग इसमें जो है आपके इंडेक्स होते हैं और उस इंडेक्स के आधार पर निर्धारित किया जाता है कि कोई राज्य कितने इनोवेशन तरीके से कार्य कर रहा है, कितना नवाचार को अपना रहा है अपने राज्य में, ठीक। देखिए अगर हम रैंकिंग की बात करें तो 17 प्रमुख राज्यों में टॉप में है कर्नाटक, 10 अगर पूर्वोत्तर राज्यों की बात करें तो 10 पूर्वोत्तर राज्य में टॉप में है आपका मणिपुर, और अगर 9 केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो उसमें टॉप में है आपका चंडीगढ़, ठीक है। यह है आपके अव्वल राज्य। 17 बड़े राज्यों में कर्नाटक फर्स्ट है, दस पूर्वोत्तर अगर क्षेत्र के राज्य की बात करें तो उसमें मणिपुर फर्स्ट है, और अगर नौ केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो इसमें चंडीगढ़ फर्स्ट है। अब हमारा छत्तीसगढ़ कहां स्टैंड करता है, देखिए इस सूचकांक में आपके सत्रह प्रमुख राज्यों की बात की गई है और सत्रह प्रमुख राज्य में हमारा छत्तीसगढ़ सबसे अंतिम सेवनटीन्थ पोजीशन पर है हमारा छत्तीसगढ़। ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, इससे ही प्रश्न बनेगा कि आपका भारत नवाचार सूचकांक में छत्तीसगढ़ की रैंक क्या है, हमारा छत्तीसगढ़ सबसे लास्ट सत्रहवें स्थान पर मौजूद है। ठीक, इंपॉर्टेंट है। जनजातीय विश्वविद्यालय कौशल विकास केंद्र, जनजातीय विश्वविद्यालय, देखिए जो जनजातीय विश्वविद्यालय ये कहां पर है, यह है आपका इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय जो कि मध्य प्रदेश के अमरकंटक में स्थित है। इसका एक कौशल विकास केंद्र यानी कि जनजातीय विश्वविद्यालय कौशल विकास केंद्र यह स्थापित किया जाएगा गोरेला पेंड्रा मरवाही के लालपुर ग्राम में। ठीक है, यहां पर स्थापित किया जाएगा। उद्देश्य क्या है, स्थानीय युवाओं और जनजातीय क्षेत्रों के उन्नयन के लिए कार्य करना। देखिए क्षेत्रीय वन उत्पादन की ब्रांडिंग के साथ आदिवासियों को स्वरोजगार के अवसर मिलेगा और यहां के निवासी पेड़ पौधे और दुर्लभ जीव जंतुओं और एवं औषधियों के जानकार होते हैं। तो इसमें बेनिफिट जो है दोनों तरफ से मिलेगा। विश्वविद्यालय जो कौशल विकास केंद्र यहाँ पे स्थापित कर रहा है तो यहाँ के जो स्थानीय लोकल जो आपके क्षेत्रीय युवा है उन्हें यहाँ के औषधि जीव जंतुओं के बारे में ज्यादा जानकारी है। ठीक है, तो यहां से जो है उन्हें रोजगार मिलेगा, इस क्षेत्र में उन्हें रोजगार मिलेगा और इसका प्रॉफिट भी किसे होगा, यहां के युवाओं को रोजगार मिलेगा और जनजाति जो है अपने कुछ उत्पाद बनाएगा, वन उत्पाद बनाएगा, क्षेत्रीय वन उत्पाद बनाएगा और उसकी ब्रांडिंग करेगा। तो प्रदेश में जनजातीय विश्वविद्यालय का कौशल विकास केंद्र कहां स्थापित हो रहा है, गोरेला पेंड्रा मरवाही के लालपुर ग्राम में। ठीक है, इतना याद रखना इसमें। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका राष्ट्रपति चुनाव। आप सभी को पता है कि हाल ही में जो है आपका राष्ट्रपति चुनाव चुनाव हुआ और हमारे देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति बनी है आपके द्रौपदी मुर्मू जी। ठीक, अब देखिए ये राष्ट्रपति चुनाव होता कैसे है। वैसे तो ये आपका सीजीजीएस का कॉन्स्टिट्यूशन वाला पोर्शन है, लेकिन फिर भी यहां पर थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि अभी इसे हम रिलेट करेंगे आपके छत्तीसगढ़ से। वैसे तो मैं इसे उतना डिटेल में बताना नहीं चाहता था, लेकिन हाँ, अगर हाल ही में अगर राष्ट्रपति चुनाव हुआ है तो आपका इंडियन जीएस से इससे क्वेश्चन बन सकता है, तो थोड़ा सा ध्यान से इसे समझ लीजिएगा, डायरेक्ट फॉर्मूला से प्रश्न आएगा। देखिए विधायकों के वोटों का वैल्यू का फॉर्मूला, यानी कि अगर हमारे प्रदेश में आपके नब्बे विधायक है तो एक विधायक के वोट का कीमत क्या है राष्ट्रपति के चुनाव में। देखिए राष्ट्रपति के चुनाव में ना आम जनता भाग नहीं लेती, जनता के द्वारा चुने गए प्रतिनिधि यानी कि विधायक और सांसद राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। अब देखिए यहां पर अगर एक विधायक की बात हो रही है तो विधायक विधायक का अगर वोट का वैल्यू निकालना है तो कैसे निकलता है, राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की कुल आबादी, कुल आबादी डिवाइडेड बाय विधानसभा में चुने गए कुल सदस्यों की संख्या।
अगर हम हमारे छत्तीसगढ़ के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो छत्तीसगढ़ के परिप्रेक्ष्य में छत्तीसगढ़ की जनसंख्या कितनी है? 2.55 करोड़। लेकिन नहीं, यहां पर 2.55 करोड़ नहीं आता। यहां पर जो है आपके 1971 में छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्र की जनसंख्या क्या थी वो यहां पर आपका पुट किया जाता है। क्यों? क्योंकि जो आपका वर्तमान में देखिए इसमें जो है आपके विधायक और सांसद दोनों भाग लेते हैं, तो यहां पर जो आपकी जो सांसदों की जो सीट है यानी कि लोकसभा और राज्यसभा की जो सीट है ये 1971 की जनगणना के आधार पर उन सीटों का निर्धारण किया गया था। ठीक है, जो वर्तमान में आपकी लोकसभा की सीटें हैं, कुल सीटें हैं, राज्यसभा की जो कुल सीटें हैं, उन कुल सीटों का, उनकी अधिकतम सीटों का जो निर्धारण है ये 1971 की जनगणना के आधार पर किया गया था। इसीलिए यहां पर अगर हमें छत्तीसगढ़ के विधायकों का आपका मतमूल्य निकालना है यानी कि वोट का वैल्यू निकालना है तो उसके लिए 1971 के समय हमारे छत्तीसगढ़ का आबादी कितना था वो यहां पर वैल्यू डालना पड़ता है। ये लगभग ग्यारह तिरसठ चौहत्तर, ग्यारह तिरसठ चौहत्तर, चौहत्तर चौरानवे, ठीक है, चौहत्तर चौरानवे, इतना जो है कुछ हमारे छत्तीसगढ़ का आपका जनसंख्या था 1971 में अनुमानित, अनुमानित जनसंख्या, जिसे अगर हम बात करें विधायकों की कुल संख्या कितनी है 90, इससे डिवाइड कर देंगे मल्टीप्लाई बाय वन बाय 1000, तो इससे छत्तीसगढ़ के एक विधायक का मतमूल्य निकल जाएगा। ऐसे ही भारत के सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश जहां जहां पर जो आपकी विधानसभा है वहां के विधायकों का मतमूल्य निकाला जाता है। ठीक है, विधायकों का मतमूल्य निकाला जाता है। देखिए इसमें जो है केवल विधानसभा है, विधान परिषद इसमें नहीं है, विधानसभा है बस। ये फॉर्मूला डायरेक्ट पूछेगा आपके एग्जाम में, आता है, बड़े बड़े क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, संविधान का कभी से जो है क्वेश्चन पेपर उठा के देखिएगा, प्रीवियस ईयर में आए हुए प्रश्न है कि विधायक के मत मूल्य की गणना, सीधा फॉर्मूला डाल देता है, यहां पे वन बाय हंड्रेड कर देगा, वन बाय टेन कर देगा, चेंज कर देता है। इतना सभी को याद रहता है ये वाला क्वेश्चन, लेकिन वन बाय हंड्रेड था, वन बाय टेन था, वन बाय टेन थाउजेंड था, किसी को याद नहीं रहता। तो ये आते हैं। देखिए इसमें जो है कुछ कैलकुलेशन बताया गया है, ये कैलकुलेशन में फोकस नहीं करूंगा, दैनिक भास्कर का आर्टिकल था, आप देख सकते हैं। मान लीजिए किसी राज्य की आबादी जो है आपकी 1 लाख है, वहां पे जो सीट कितना है 100 है, तो टोटल अगर इसे हम डिवाइड करेंगे तो एक विधायक का मतमूल्य एक निकलेगा, ऐसा बताया गया है इसमें। ठीक है, यानी कि इस राज्य में विधायक हो, ये इतना मैं डिटेलिंग नहीं करूंगा, बस एक चीज समझ लीजिएगा कि जम्मू कश्मीर में जो है, जम्मू कश्मीर की 87 विधानसभा सीटें घटने से विधायकों का जो आपका वोटों का जो वैल्यू है ये 4.49 लाख से घट करके फोर, अ, फाइव पॉइंट फोर नाइन से घट करके 5.43 लाख हो गया है। यानी कि भारत में जितने भी आपके विधानसभा मौजूद है, जितने भी विधानसभा, जिन भी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में विधानसभा मौजूद है, उनमें सभी विधायकों के अगर मतमूल्य यानी कि वोट की वैल्यू को जोड़ दे तो वो होगा 5.43। पहले 5.49 था, लेकिन जम्मू कश्मीर जहां पे धारा 370 हटा दिया गया, उसे केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया, वहां की विधानसभा को भंग कर दिया गया, उसके पश्चात ये घट करके हो गया कितना 5.43 हो गया है, ठीक है, 5.43 लाख ये आपके पूरे देश भर के विधानसभा के विधायकों का मत मूल्य है ओवरऑल। ठीक, अगर हम बात करें सांसदों की, सांसदों के वोटों के वैल्यू की फॉर्मूला की अगर हम बात करें तो देखिए सांसदों के वोट का वैल्यू सभी निर्वाचित विधायकों के विधायकों के वोटों की कुल वैल्यू, यानी कि ये निकला आपका, ठीक है, जो कुल वैल्यू निकली सभी निर्वाचित, निर्वाचित बात हो रही है, निर्वाचित विधायकों के, इसमें जो मनोनीत होते हैं ना एंग्लो इंडियन वो शामिल नहीं होते, वोटों की कुल वैल्यू डिवाइडेड बाय दोनों सदनों के निर्वाचित सांसदों की वैल्यू। इसमें भी क्या वर्ड यूज हो रहा है, निर्वाचित। ध्यान दीजिएगा, अगर कथन में या फॉर्मूला में कहीं पर भी कुल लिखा हुआ आएगा तो वो गलत होगा। यहां पे क्या बात हो रहा है, निर्वाचित, मनोनीत नहीं। राज्यसभा में बारह मनोनीत होते हैं, वो शामिल नहीं होते। ठीक, तो देखिए देश के अगर निर्वाचित सांसदों की बात किया जाए तो वो था सात सौ छिहत्तर। देश के सभी विधायकों के वोटों का अगर कुल वैल्यू देखा जाए, विधायकों के वोटों का वैल्यू कितना निकला, पांच लाख तिरालीस हजार दो सौ इकतीस, ये आपके विधायकों का वोट का वैल्यू है। तो एक सांसद का वोट वैल्यू कितना निकलेगा, इसमें जो है इसे इससे डिवाइड कर देंगे तो लगभग सात सौ, सात सौ छिहत्तर मल्टीप्लाई बाय सात सौ तो कितना हो रहा है आपका पांच लाख तिरालीस हजार दो सौ। ये केवल समझने के लिए, इसमें भी जम्मू कश्मीर को हटा दिया गया है करके ये सात सौ है। देखिए अब समझिएगा, यहां पर कुछ कैलकुलेशन और दिए गए हैं, उतना कैलकुलेशन आपको बताऊंगा नहीं, लेकिन हां अगर हम विधायकों के मत मूल्य को जोड़ दे, विधायकों के मत मूल्य को जोड़ दे और सांसदों के मत मूल्य को जोड़ दे तो राष्ट्रपति के चुनाव में कुल वोट का जो वैल्यू है वो रहता है दस लाख छियासी हजार चार सौ इकतीस। अगर ये सांसदों के मत मूल्य और विधायकों के मत मूल्य को जो जोड़े तो ये रहता है आपका दस लाख छियासी हजार चार सौ इकतीस, ये रहता है आपका मत मूल्य। ठीक, अगर हम बात करें तो इस बार जो आपके राष्ट्रपति चुनाव जीती है वो है आपके द्रौपदी मुर्मू। द्रौपदी मुर्मू जो है इन्हें देखिए, ये है आपका ओवरऑल, ओवरऑल ये है वोट का वैल्यू, हमारे देश का वोट का वैल्यू इतना था। लेकिन अगर आप देखेंगे तो द्रौपदी मुर्मू जी को कितना मिला है, छह लाख छिहत्तर हजार आठ सौ तीन, ये इलेक्टोरल वोट मिला है। और जबकि उनके जो ओपोनेंट थे यशवंत सिन्हा, उनको तीन लाख, तीन लाख अस्सी हजार के आसपास मिला है। अगर आप ये दोनों को ऐड भी करेंगे ना, ये दोनों को ऐड भी करेंगे तो भी आपका दस लाख छियासी हजार तक नहीं पहुंचता। क्यों? क्योंकि आपका जो आ, कुल वोट पड़े उसमें से तिरेपन अवैध मत थे, अवैध, जिन्हें रिजेक्ट कर दिया गया, जबकि आठ जो सांसद है, आठ सांसदों ने वोट ही नहीं दिया, वोट में शामिल ही नहीं हुए, जिस कारण से ये डिजिट कम मिलेगा आपको। ठीक, ये कथन आधारित प्रश्न बनेगा। जो द्रौपदी मुर्मू जी है ये देश की दूसरी महिला राष्ट्रपति है। पहली थी आपकी प्रतिभा पाटिल, दूसरी महिला राष्ट्रपति है, पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति है द्रौपदी मुर्मू जी, जो कि आपके मयूरभंज उड़ीसा से संबंधित है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति, देश की पंद्रहवीं राष्ट्रपति, दूसरी महिला राष्ट्रपति और पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति।
इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। ये सारा इंपॉर्टेंट नहीं है, ये आपका, हाँ ऐसा हो सकता है कि करंट के किसी टॉपिक में ये कथन आधारित प्रश्न बनकर के आए। आपके लिए अब इंपॉर्टेंट क्या है, अब देखिए ध्यान समझिएगा, हमारे जो छत्तीसगढ़ है, हमारे छत्तीसगढ़ से इस द्रौपदी मुर्मू जी को कितने वोट मिले। देखिए अगर हम <coughs> सॉरी हमारे प्रदेश की विधानसभा की बात करें तो हमारे प्रदेश की विधानसभा में नब्बे सीट है, जिसमें से इकहत्तर सीट कांग्रेस के पास, चौदह बीजेपी के, चौदह जो है आपका बीजेपी के पास, और तीन आपका जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ यानी कि अजीत जोगी जी की पार्टी के पास, और दो है आपका बहुजन समाजवादी पार्टी। ठीक, तो यहां पर अगर आप ध्यान देंगे तो देखिए इसमें से ये जो यशवंत कुमार सिन्हा जी है ये कांग्रेस के कैंडिडेट थे, कांग्रेस। तो कायदे से टोटल के टोटल जो इकहत्तर विधायक है कांग्रेस के, ये वोट जाना चाहिए था आपके यशवंत सिन्हा जी को, लेकिन इन इकहत्तर में से दो विधायक, कांग्रेस के दो विधायकों ने आपका क्रॉस वोटिंग किया। क्रॉस वोटिंग का मतलब उन्होंने जो है आपके कांग्रेस के कैंडिडेट, कैंडिडेट यशवंत सिन्हा जी को वोट ना देकर के उन्होंने द्रौपदी मुर्मू जी को वोट दिया। तो यहां पे क्रॉस वोटिंग हुई दो कांग्रेस के विधायकों ने। देखिए ये तो सीधा सीधा क्लियर था कि बीजेपी जो है ये अपने कैंडिडेट को देंगे, जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ उन्होंने भी द्रौपदी मुर्मू जी को देने का फैसला किया था अपना वोट, और दो बहुजन समाज पार्टी के भी जो थे इन्होंने भी द्रौपदी मुर्मू जी को वोट देने का निर्णय लिया था। लेकिन कांग्रेस का जो इकहत्तर वोट आपके यशवंत सिन्हा जी को जाना चाहिए था उसमें क्रॉस वोटिंग हुई और दो कांग्रेस के विधायकों ने अपना वोट दिया कि इन्हें द्रौपदी मुर्मू जी को, और किसने दिया इसकी कोई जानकारी नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका छत्तीसगढ़ में राष्ट्रपति चुनाव की स्थिति। जैसे कि अभी हमने पहले देखा, देखिए छत्तीसगढ़ में कुल विधायकों के मतमूल्य की अगर हम बात करें, कुल विधायक यानी कि नब्बे विधायकों का ओवरऑल राष्ट्रपति चुनाव में नब्बे विधायकों का ओवरऑल जो मत मूल्य था वो था आपका ग्यारह हजार छह सौ दस। अगर हम एक विधायक के मत मूल्य की बात करें, एक विधायक का मत मूल्य था वन ट्वेंटी नाइन, कितना था one twenty nine. one twenty nine multiply by आपको नाइंटी करेंगे यानी कि नब्बे करेंगे तो आपको टोटल इतना ही वैल्यू मिलेगा। तो राष्ट्रपति जो चुनाव अभी हाल ही में संपन्न हुआ उसमें प्रदेश का कुल विधायकों का मत मूल्य, कुल निर्वाचित विधायकों का मत मूल्य कितना था, वो था आपका ग्यारह हजार छह सौ दस। कथन आधारित प्रश्न में पूछ सकता है, इंपॉर्टेंट है। हाल ही में राष्ट्रपति चुनाव हुआ है, आगामी आने वाले सभी एग्जाम में इससे प्रश्न बन सकता है। एक विधायक का मत मूल्य पूछा जाएगा तो वो था आपका वन ट्वेंटी नाइन, एक सौ उनतीस। ठीक, अगर हम बात करें द्रौपदी मुर्मू जी को, द्रौपदी मुर्मू जी को मिला टोटल आपके इक्कीस विधायकों का सपोर्ट। इक्कीस विधायकों का सपोर्ट मिलना कितना चाहिए था, देखिए मिलना चाहिए था उन्नीस, क्योंकि बीजेपी, दूसरा जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ और आपका तीसरा था बहुजन समाजवादी पार्टी। लेकिन दो क्रॉस वोटिंग हुआ किनका, दो क्रॉस वोटिंग हुआ आपके कांग्रेस के विधायकों का। कांग्रेस के विधायकों ने इन्हें सपोर्ट किया तो इक्कीस विधायकों का जो वोट का वैल्यू था वो था सत्ताईस सौ नौ, जबकि जो यशवंत सिन्हा जी को मिला उनसठ विधायकों का जो कि था आपका आठ हजार नौ सौ एक। ठीक है, तो ये था छत्तीसगढ़ में राष्ट्रपति चुनाव की स्थिति। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है हाल ही में हमारे प्रदेश के दंतेवाड़ा, प्रदेश के दंतेवाड़ा के बचेली में मिला है, दंतेवाड़ा के बचेली में मिला विश्व का, विश्व का सबसे छोटा, सबसे छोटा हिरण, सबसे छोटा हिरण जिसे आप इंडियन माउस डियर के नाम से भी जानते हैं। आप सामान्य अध्ययन में पढ़े होंगे, हमारे प्रदेश में माउस डियर मिलता है। माउस यानी कि चूहा, चूहे के आकार का हिरण, चूहे के जैसे दिखने वाला हिरण। तो दंतेवाड़ा के बचेली में सबसे छोटे आकार का माउस डियर तो ऑलरेडी छोटा होता है, लेकिन उस प्रजाति में और भी सबसे छोटे आकार का, विश्व का सबसे छोटा माउस डियर मिला है आपके बचेली दंतेवाड़ा में। ठीक है, ये जो है इसे इंडियन माउस डियर या इंडियन स्पॉट सेट्रेन के नाम से जाना जाता है, जिसका वैज्ञानिक, जिसका वैज्ञानिक नाम है आपका मोस, मोसियोला इंडिका। ये जो आपका हिरण मिला है इसकी साइज 57.5 सेंटीमीटर और वजन 3 किलोग्राम है। ये सारा फैक्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, बस याद रखिएगा कि विश्व का सबसे छोटा हिरण माउस डियर कहां पे देखा गया, तो वो देखा गया है आपके बचेली के दंतेवाड़ा में, जो कि रास्ता भटक करके आ गया था, आपके जंगल जंगलों से भटक करके गांव में आ गया था, जहां पे इसे उपचार के बाद, घायल था, उपचार के बाद जो है इसे वापस जंगलों में छोड़ दिया गया। अब देखिए ध्यान समझिएगा, छत्तीसगढ़ में भूकंप, हमारा छत्तीसगढ़ जो कि क्या है, एक भू आवेष्टित राज्य है, इसे सबसे सेफ जोन माना जाता है। यहां पर पड़ रहे हैं भूकंप के झटके, और भूकंप के झटके ये कहां पड़ रहा है, ये पड़ रहा है आपके कोरिया में। कहां पर? कोरिया में। ध्यान समझते हुए चलिएगा, ये ऐसे प्रश्न बन सकता है कि हमारे प्रदेश के किस जिले में कोरिया, किस जिले में या किस क्षेत्र में भूकंप के झटके महसूस किए गए, तो ये महसूस किए गए हैं आपके कोरिया में। और ये आज से नहीं, काफी पहले से झटके महसूस हो रहे हैं। देखिए कोरिया में ही अगर हम बात करें तो 2018 में, सितंबर 2018 में, फरवरी 2019 में, अप्रैल 2021 में, दिसंबर 2021 में, जुलाई 2022 में ये जो है भूकंप के झटके देखे गए, और ये भूकंप के झटके लगातार बढ़ रहे हैं। देखिए रिएक्टर स्केल पे जो है ये तीन, साढ़े तीन, तीन, थ्री, तीन दशमलव सात, तीन दशमलव चार, चार दशमलव तीन और चार दशमलव छह, अभी मैक्सिमम चार दशमलव छह का झटका लगा है आपके यहां पर। ठीक है, ये जो आप येलो कलर में देख रहे हैं ना, ये जो येलो कलर का जो शेडेड एरिया देख रहे हैं, ये भूकंप प्रभावित क्षेत्र है, भूकंप जोन है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। 11 जुलाई को इसी बेल्ट में जो है आपके 4.3 तीव्रता का भूकंप आया था, 50.7 किलोमीटर गहराई में था इस बार भूकंप का केंद्र। यानी कि जो देखिए एक्चुअली यहां पर जो है आपका चर्चा, चर्चा जो कोल माइंस है, <coughs> सॉरी, चर्चा कोल माइंस की गहराई में लगभग आपका 50, 15.7 किलोमीटर की गहराई में इस कोर, इस आपके भूकंप का जोन था। तो प्रश्न पूछा जाएगा कि हमारे प्रदेश का कौन सा क्षेत्र भूकंप प्रभावित क्षेत्र है, तो वो है आपका कोरिया। कोरिया में ही आपके बार बार भूकंप के झटके आ रहे हैं। ठीक है, अगर आप देखेंगे तो जो येलो कलर का शेडेड एरिया है, येलो कलर का शेडेड एरिया छोटा होते आ रहा है, मैक्सिमम कहां है, इस इस जोन में। और यहीं पर जो है, यहां पे थोड़ा सा आपको डार्क येलो दिख रहा होगा, यहां पर जो है सर्वाधिक झटके महसूस हो रहे हैं। 4.6 तीव्रता का झटका, ठीक है। और अगर फाइव से अगर ये मैग्नीट्यूड ज्यादा हो जाता है और ये ये झटके की अवधि अगर और भी ज्यादा होती है तो ज्यादा जान माल की होने की संभावना भी बढ़ जाती है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कुछ आपके विविध। विविध के अंतर्गत हम देखेंगे, सबसे पहले नंबर पर है आपका झुमका आइलैंड। हाल ही में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा झुमका, जो कि एक जलाशय है, ये मौजूद है आपके कोरिया में, उस झुमका जलाशय में एक झुमका आइलैंड का उद्घाटन किया गया। नाम बस याद रखना है जगह का। छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ लघु वन उपज संग्रहण, अगर संग्रहण और खरीदी के मामले में हम देखें तो देश का लगभग 74 परसेंट लघु वन उपज हमारे छत्तीसगढ़ में संग्रहित होता है। पूरे देश में संग्रहित होने वाले लघु वन उपज का चौहत्तर प्रतिशत यानी कि तीन चौथाई लघु वन उपज का संग्रहण हमारे छत्तीसगढ़ से होता है। देखिए, आप सभी को पता होगा जो हमारे प्रदेश के मंत्री थे पर्यावरण एवं सॉरी पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्री, ये कौन थे? T S Singhdeo ji, T S Singhdeo. तो टी एस सिंहदेव जो जी जो थे, ये थे आपके पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्री। इसके अलावा ये वाणिज्यिक कर मंत्री यानी कि जीएसटी भी इनके अंतर्गत था। इसके अलावा ये लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री थे यानी कि चिकित्सा मंत्री भी थे, स्वास्थ्य मंत्री थे। तो इन्होंने अपने इस पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया। बाकी अभी भी ये जो है आपके स्वास्थ्य मंत्री यानी कि स्वास्थ्य विभाग जो है ये इन्हीं के पास है। इसके अलावा वाणिज्य कर, वाणिज्य कर की अगर हम बात करें तो वाणिज्य कर के अंतर्गत आपका बीस जीएसटी आता है, जीएसटी, इसके अलावा बीस सूत्रीय, ये सभी के सभी जो डिपार्टमेंट है ये अभी भी इन्हीं के अंतर्गत है। इन्होंने इस्तीफा किससे दिया है? केवल पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्रालय से इन्होंने इस्तीफा दिया है। तो इस ये जो विभाग है ये सौंपा गया है आपके रविंद्र चौबे जी को। रविंद्र चौबे जिनके पास कृषि विभाग भी है, हमारे प्रदेश के कृषि मंत्री भी है ये। अब इसके साथ साथ इन्हें पंचायत एवं ग्रामीण विकास का भी कार्यभार सौंपा गया है। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक है। ये चेंज हुए है, करंट अफेयर के मैगजीन में भी इसे अपडेट कीजिएगा। ये जो है अभी हाल ही में जुलाई का अपडेशन है। टीएस सिंहदेव के नाम के सामने से आप ये पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्री को हटाइएगा और ये विभाग को जोड़िएगा आपके रविंद्र रविंद्र चौबे जी के सामने। उसका नेक्स्ट देखिए, हजरत निजामुद्दीन एक्सप्रेस हाल ही में जो, जो है ये एक्सप्रेस काफी चर्चा में रहा। क्यों? क्योंकि जो आपका अंबिकापुर से अंबिकापुर से दिल्ली के लिए अंबिकापुर से दिल्ली के लिए कोई भी डायरेक्ट ट्रेन नहीं थी, ठीक है। लगभग 22 साल बाद, राज्य गठन के 22 साल बाद अंबिकापुर से दिल्ली के लिए डायरेक्ट ट्रेन बन रही है, जो कि एक साप्ताहिक ट्रेन है। और ये हजरत निजामुद्दीन दिल्ली का स्टेशन है आपका, हजरत निजामुद्दीन, हजरत निजामुद्दीन से आपके अंबिकापुर तक डायरेक्ट ये ट्रेन चलेगी। चर्चा में आया था, बहुत हाईलाइट था, उद्घाटन भी किया गया। केंद्रीय रेलवे मंत्री जो राज्यप्रभा है उनके द्वारा उसका वर्चुअल उद्घाटन किया गया, बहुत न्यूज में था।
नाम याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए काला हीरा, जो ग्रेनाइट पत्थर है, ग्रेनाइट पत्थर को काला हीरा के नाम से जाना जाता है। जेड ब्लैक श्रेणी का उच्चतम क्वालिटी वाला, बेस्ट क्वालिटी का, उच्चतम क्वालिटी वाला ये आपका ग्रेनाइट पत्थर मिलता है कोंटा, सुकमा के कोंटा में। नेक्स्ट देखिए, प्रदेश का पहला सरकारी आ, आ, सरकारी अंग्रेजी मीडियम कॉलेज ये खुलेगा रायपुर में। जैसे कि आपका Swami Atmanand Swami Atmanand English medium school है, उसी के तर्ज पर अब कॉलेज भी खोला जा रहा है और इसकी शुरुआत होगी आपके रायपुर से। रायपुर में खुलेगा प्रदेश का पहला सरकारी अंग्रेजी मीडियम कॉलेज, सरकार ने इसकी कवायदें शुरू कर दी है। नेक्स्ट देखिए, छत्तीसगढ़ निजी विश्वविद्यालय विनियामक आयोग अध्यक्ष ये बनेंगे, ये बने हैं आपके उमेश कुमार मिश्रा, नाम याद रखिएगा, नवीन ये आपके नियुक्त हुए हैं। यहां पर कुछ वेतन और भत्ते दिए गए हैं, ये वेतन एवं भत्ते आपके विधानसभा के हैं, ठीक है, विधानसभा यानी कि हमारे विधायक और आपके मंत्रियों के हैं। करंट का टॉपिक नहीं है, नॉलेज के लिए बस सुन करके रख लीजिए या देख करके रख लीजिए। जैसे कि अगर हम बात करें विधानसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का, तो उनका वर्तमान में सैलरी कितना है, एक लाख पंचानवे हजार, उपाध्यक्ष का एक लाख अस्सी हजार, तिरसठ हजार और बावन हजार का इंक्रीमेंट किए है इन्होंने अपने सैलरी में। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी की सैलरी थी, यानी कि मुख्यमंत्री के पद की सैलरी थी एक लाख पैंतीस हजार, अब ये सैलरी बढ़ करके हो गई है दो लाख पांच हजार। तो वैसे ही नेता प्रतिपक्ष, मंत्री, संसदीय सचिव और विधायक, ये सभी का जो है आपका सैलरी बढ़ा है, ठीक। तो ये एक वेतन एवं भत्ते जिसमें हाल ही में संशोधन करके हमारे प्रदेश के विधायकों, मंत्रियों, संसदीय सचिवों, विधानसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्षों ने अपनी सैलरी बढ़ाई। तो ये जो आपका ये देख रहे हैं ये वाला कॉलम, ये वाले कॉलम इनका प्रेजेंट में इनकी सैलरी है, ये अभी वर्तमान में इनका सैलरी है, ठीक। तो ये है हमारे प्रदेश के हमारे माननीयों का सैलरी वर्तमान का, ठीक। देखिए ये कोई कटाक्ष नहीं है, हाँ, लेकिन सैलरी बढ़ा है और बहुत ज्यादा बढ़ा है। अगर आप देखेंगे तो तिरसठ हजार, पचास हजार, सत्तर हजार, बीस हजार, सत्तर हजार, साठ हजार, साठ हजार, चौवन हजार, पैंसठ हजार। अगर एक नॉर्मल दस हजार रुपये पर महीने के हिसाब से भी अगर किसी एक इंसान की सैलरी को देखें तो टोटल छह इंसान को यहाँ पे आपका रोजगार मिल जाएगा, ठीक है। बहुत ज्यादा इंक्रीमेंट है, दस से पंद्रह हजार या तीस हजार तक का भी इंक्रीमेंट समझ में आता, पचास पचास साठ साठ हजार का इंक्रीमेंट हुआ इनके सैलरी में, ठीक है। लेकिन बस एक नॉलेज के लिए इसे देख करके रख लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही। किसी प्रकार का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और हाँ, अगर जिस किसी को भी करंट अफेयर की मैगजीन चाहिए वो नीचे शो हो रहे आपके बुक डिपो में जाकर के ले सकते हैं। और साथ ही साथ आप हमारे CGPSC e e pathshala के Mobile_App में भी जाकर के इस बुक को ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। ये बुक आपको कुरियर के माध्यम से होम डिलीवर कराई जाएगी, ठीक है। चलिए।